हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग bank nifty में ट्रेडिंग करते होंगे और अगर हम रिसेंट टाइम्स में बात करें तो हमारे पास मल्टीपल सोर्स से मैसेज आए, चाहे वो ट्विटर के जरिए हो, टेलीग्राम के जरिए हो या फिर व्हाट्सएप के जरिए हो कि सर हमें bank nifty में रेगुलर बेसिस पे लॉस हो रहा और हम bank nifty में रेगुलर बेसिस पे गलतियां कर रहे हैं। और अगर आप लोग bank nifty में ट्रेडिंग करते होंगे तो आप लोग से भी बहुत सारे मिस्टेक्स जरूर हुए होंगे। तो वो मिस्टेक्स से हम अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं, उसके ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। और ये गलतियां ना हो इसके लिए हमें कुछ स्टेप्स उठाने की ज़रूरत होगी। वो स्टेप्स क्या होगा इसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए इसको हम डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है, ये चार्ट है आपका bank nifty का, देख सकते हैं bank nifty का फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब मैक्सिमम जो लोगों का मैसेज आया था वो नाइन्थ ऑफ दिसंबर को लेके आया था और इससे पहले भी रेगुलर बेसिस पे आया। और हम रिसेंट में ही बात करते हैं ताकि सबको याद भी हो। नाइन्थ ऑफ दिसंबर को इस पार्टिकुलर जोन में बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, मार्केट में यहाँ पे एंट्री किया था और उसके बाद उन सारे लोगों को यहाँ पे ज़बरदस्त लॉस उठाना पड़ा था। तो हमें सबसे पहले ये देखना है कि इस पार्टिकुलर एरिया में क्या एंट्री लेना सही है या फिर नहीं है, और अगर एंट्री लेना सही है तो फिर यहाँ पे मुझे लॉस क्यों हुआ है, ये रीजन भी हमें समझने की ज़रूरत है। और अगर यहाँ पे एंट्री लेना सही नहीं है तो यहाँ पे एंट्री लेना क्यों सही नहीं है, ये भी हमें रीजन फाइंड करने की जरूरत होगी। यानी हम जो भी कुछ कर रहे हैं उसके पीछे का लॉजिक या फिर रीजन होना चाहिए, तभी हम अपनी ट्रेड को आगे टाइम में सही बना सकते हैं। तो इसी सब के ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। जो मिस्टेक्स आप कर रहे हैं उस मिस्टेक्स को सबसे पहले हम हाईलाइट कर रहे हैं और फिर उसको हम कैसे रेटिफाई करते हुए कैसे उसको सुधार सकते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। तो उसके लिए हमें कुछ इंडिकेटर की ज़रूरत होगी। सबसे पहला हमारा एक इंडिकेटर है प्रीवियस डे OHLC और उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ ड्राइंग्स किया है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें प्रीवियस डे के हाई और लो, इसको आप चाहो तो मैनुअली भी यूज कर सकते हो, लेकिन आप चाहो तो इसके लिए इंडिकेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए देख सकते हैं यहाँ पे हमने इंडिकेटर यूज किया, इसके सेटिंग्स को मैं दिखा देना चाहूँगा। देख सकते हैं यहाँ पे OHLC strategy जिसमें हमने ओपन और क्लोज को बंद कर दिया है। आपका ग्रीन कलर का लाइन हाई को डिनोट करता है प्रीवियस डे हाई को, और रेड कलर का लाइन आपके प्रीवियस डे लो को डिनोट करता हुआ दिखेगा चार्ट पे। अब देखिए अब मैक्सिमम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे एंट्री लिया। सबसे पहले मैं बता देना चाहूँगा, प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और यहाँ पे क्या हुआ, पहले कैंडल के हाई को प्राइस दूसरा कैंडल ही ब्रेक करके ऊपर निकल गया, यानी हमारा जो यहाँ पे गैप अप वाला स्ट्रेटजी था उसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिखा है। तो इस गिरावट में अगर कोई भी लोग इस लेवल, इस लेवल या फिर इस लेवल पे एंट्री लिए होंगे तो ये सिंपली आपका क्या है, ये सिंपली आपका रॉन्ग एंट्री है बाई करने का या फिर सेल करने का। कुछ भी कर रहे हैं यहाँ पे बाई या सेल, ये आपका गलत एंट्री है। गलत एंट्री क्यों है? क्योंकि यहाँ पे कोई भी हमें लेवल्स नहीं मिल रहा, कोई भी हमें रीजन नहीं मिल रहा जिसके बेसिस पर इधर हम यहाँ पे बाई कर सके या फिर सेल करके। तो हमें बाई या फिर सेल करने के लिए एक रीजन होना चाहिए, तभी हम बाई या फिर सेल कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अगर आपने एंट्री लिया तो ये रॉन्ग एंट्री है, ऐसे हमें एंट्री नहीं लेना है। अब यहाँ पे हमें क्या देखना, previous day high and low indicator को यहाँ पे हम हाईलाइट कर देते हैं। अब प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और ये आपका प्रीवियस डे हाई, और प्रीवियस डे हाई को सपोर्ट लेते हुए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ लौटा है। और जो भी लोग इस लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ गए होंगे, ये आपका एकदम परफेक्ट और सही एंट्री पॉइंट है। अब इस एंट्री पॉइंट पर हमें लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है वो हम बाद की बात करेंगे, लेकिन हमारा जो सही एंट्री है वो सही एंट्री जरूरी नहीं है। सही एंट्री के बाद हमें प्रॉफिट ही मिले, कई बार सही एंट्री के बावजूद भी हमें लॉस उठाना पड़ता है। उसके बाद प्राइस आपका जो डेज हाई बनाया है अभी तक का, इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो इसके बाद भी अगर आप बाई साइड की तरफ एंट्री लेते हैं तो ये भी आपका एकदम परफेक्ट एंट्री है, इसमें भी एंट्री में कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए इसी तरह का हमें रीजन होना चाहिए कि हम कब बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं। अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो हम जो यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो लगभग 43,700 के आसपास लेंगे और प्राइस एक साइकोलॉजिकल लेवल को भी ब्रेक करके ऊपर निकला है, तो इसके बाद भी हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा टारगेट क्या होगा, पहला टारगेट हम 100 पॉइंट का रखेंगे 43,800 और 43,900। फिर प्राइस आपका ऊपर गया और एनी how आपको यहाँ पे 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिल ही जाएगा। तो जो लोगों ने यहाँ पे एंट्री लिया वो यहाँ पे बच के निकल लेंगे। प्रॉब्लम कहाँ पे, जिन लोगों ने थोड़ा सा लेट इस लेवल के आसपास एंट्री लिया है, अब वो क्या करेंगे, वो यहीं पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। लगभग ये जो लेवल होगा आपका 43,780 या फिर 800 के ऊपर। प्राइस आपका थोड़ा सा ऊपर गया, यहाँ पे हाई बनाया है। अब जैसे यहाँ पे हाई बना है, दूसरा हाई यहाँ, यानी यहाँ पे हमारा क्या फॉर्म कर रहा है, हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। और हमने क्या इंडिकेटर यूज किया, एक आरएसआई इंडिकेटर को भी यूज किया जो कि हमें बताएगा बायर्स और सेलर्स में कितना स्ट्रेंथ है। यानी हायर हाई बना रहा है, that means to chart पे देखने से हमें लग रहा है कि यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ है, लेकिन चार्ट के अंदर क्या वाकई स्ट्रेंथ है या नहीं है, सिर्फ बाहर से देखने में कोई मजबूत लगता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो मजबूत होगा, उसमें कितना स्टेमिना है वो हमें चेक करना होगा। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, आरएसआई।
हमने क्या देखा, इस पॉइंट पे ये हाई बनाया था, जब दूसरा हाई बनाया तो उस टाइम पे आरएसआई ने क्या बना दिया, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर दिया। That means to यहाँ पे जो बायर्स है, यहाँ पे जो प्राइस ऊपर गया है वो स्ट्रांग वाला बायर्स नहीं है, यानी यहाँ पे जो बायर्स हैं वो क्या है, वो आपके कमजोर हैं। मतलब इस अपसाइड मूव पे हम भरोसा नहीं करेंगे। यानी यहाँ पे जो हमने भरोसा करके एंट्री लिया था वो हमने गलत कैंडल पे भरोसा कर लिया। कैंडल देखने में आपका ज़बरदस्त लग रहा था लेकिन उसमें ज़्यादा कोई स्ट्रेंथ नहीं है। उसके बाद जैसे यहाँ पे आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, हम यहाँ पे क्या करेंगे, मार्केट से एग्जिट करेंगे। चाहे आप कॉस्ट टू कॉस्ट में हो या फिर आप लॉस में हो या फिर आप प्रॉफिट में हो, वेट नहीं करना है कि थोड़ा बहुत लॉस में है मेरा प्रॉफिट में आ जाएगा। जैसे ही आपको पता चला कि मेरा गलत ट्रेड है, आपको इंस्टेंटली मार्केट से क्या करना है, एग्जिट बटन दबाना है, आपको जो भी ट्रेड आपने एग्जीक्यूट किया वहां से बाहर निकलना। तो यहाँ पे अगर हमने गलती कर लिया तो इस गलती के बाद क्या करना, मैक्सिमम लोग आपको बोलते हैं कि गलती नहीं करनी है, और गलती अगर हमने कर लिया, क्योंकि मार्केट में कुछ भी कर लो आप गलती करोगे ही और वो भी रेगुलर बेसिस पे हो ही जाता है। उसके बाद हमें क्या करना, गलती को कैसे रेटिफाई करना वो सीखने की जरूरत है, और उसमें हमें आरएसआई बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। हमने देखा है कि हमने यहाँ पे मिस्टेक्स कर लिया, अब हमें इस मिस्टेक्स को कैसे सुधारना है और यहाँ से जो लॉस हुआ है उसको हमें कैसे रिकवर करना वो भी हमें आना चाहिए। इस कंडीशन में लॉस नहीं हुआ, लेकिन अगर बाई चांस लॉस हो जाता है तो उसको हम कैसे रिकवर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से हम बाहर निकले, गलत ट्रेड से हम बाहर निकल गए। अब अगर हम बाई ट्रेड से बाहर निकल रहे, इसका ये मतलब नहीं है कि हम यहीं पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले लें लॉस को रिकवर करने के लिए, नहीं। सेल साइड की तरफ एंट्री कब लेना है, जब आपका सपोर्ट लेवल टूटेगा। तो सपोर्ट लेवल क्या बना, प्रीवियस डे का जो हाई है ये हमारा क्या बना, सपोर्ट लेवल, यानी ये टूटने के बाद ही हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। तो इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल या फिर इस लेवल, जो भी लोग सेल साइड की तरफ ट्रेड लिए हैं, सिंपली आपका गलत ट्रेड है, क्योंकि यहाँ पे हम बिना किसी रीजन के ट्रेड लिए हैं। अब देखिए जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आया, अब इसके बाद जो भी लोग यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लिए, ये बिल्कुल सही ट्रेड है। और यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे 43,600 के आसपास, टारगेट प्राइस क्या होगा, 43,500, 43,400 और 43,300। 300 के लेवल को तो नहीं टच किया, 500, 400 के लेवल को टच किया, नहीं 200 पॉइंट का प्रॉफिट हम यहाँ से बना सकते हैं। जो भी थोड़ा बहुत लॉस हुआ होगा उस लॉस को रिकवर करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ऐसे ही सिस्टमैटिक तरीके से आपको यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना। लेकिन एक और चीज़ है कि जब आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ जा रहे हैं या फिर यहाँ पे अपने आप को बाहर निकाल रहे हैं, तो हमने अभी तक क्या देखा, सिर्फ दो फैक्टर को इंक्लूड किया, आरएसआई और कैंडल स्टिक। अब यहाँ पे हमें एक और चीज़ को इंक्लूड करने की जरूरत है, वो है आपका ओ आई बिल्डअप।
हमें फाइनल कंफर्मेशन क्या चाहिए, ओ आई बिल्डअप से चाहिए। हम जो बाई साइड की तरफ ट्रेड लिया वहां पे हमने क्या देखा कि आरएसआई हमें बायर्स में कमजोरी का इंडिकेशन दे रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें एक और जगह आके कंफर्मेशन करना होगा, वो होगा आपका ओ आई बिल्डअप। और ये कहाँ पे मिलेगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो सबसे पहले बायर्स में कमजोरी है, तो अगर यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप के अलावा कुछ भी बन रहा, चाहे शॉर्ट बिल्डअप हो, शॉर्ट कवरिंग हो या फिर लॉन्ग अनवाइंडिंग हो, कुछ भी बन रहा हो तो हम एग्जिट बटन पे क्लिक कर देंगे। लेकिन अगर यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप बन रहा हो, इसका मतलब ये नहीं है कि हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, हम यहाँ पे वेट करेंगे। अगर यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप से अगले 15 मिनट बाद या फिर कभी भी यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप से कुछ भी चेंजेस हो रहा है तो हम वहाँ से एग्जिट कर लेंगे। तो फाइनल कंफर्मेशन आपको यहाँ से लेना है। और ये डेटा मिलेगा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में। धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये डेटा फ्री में अवेलेबल है। वैसे अगर आप बाहर से ये डेटा लेंगे तो उसके लिए आपको अलग से चार्जेस पे करने की जरूरत है, लेकिन धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये फ्री में अवेलेबल है। अगर ये डेटा आपको बिल्कुल फ्री में चाहिए तो मैं आपको एक टेक्निक बताने जा रहा हूँ। आप धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं, उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है। आप फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और फ्री में ट्रेडिंग और Demat account ओपन करने के बाद आप इस डेटा का इस्तेमाल करके अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद वापस से हम चार्ट पर आना चाहेंगे। अब जब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, इसके नीचे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेना, लेकिन उससे पहले हमें एक बार फिर से कहाँ पे आना, ओ आई बिल्डअप पे आना। और यहाँ पे हमें क्या देखना, यहाँ पे हमें देखना है कि शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर शॉर्ट बिल्डअप हो रहा होगा तो हम सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम वेट करेंगे थोड़ा सा और, यानी तो सेल साइड की तरफ ट्रेड हम अवॉइड करेंगे। तो हमें फाइनल कंफर्मेशन ओ आई बिल्डअप से लेना है। यही हमें बता रहा है कि जो ओपन इंटरेस्ट का बिल्डअप किस तरफ हो रहा है। अगर यहाँ पे सेलर्स एक्टिव हो रहे हैं that means to price में मोमेंटम के साथ नीचे जाएगा और हम इस डाउनफॉल मूव से प्रॉफिट बना सकते हैं सेल करके। तो ये डेटा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में फ्री में मिल ही जाएगा और फ्री में आप Demat account ओपन करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करके प्रॉफिट बनाना है। उसके बाद हम कुछ और एग्जाम्पल के जरिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा ही कुछ एग्जाम्पल हमें कुछ दिन पहले देखने को मिला है। अगर हम यहाँ पे बात कर लें, थोड़ा सा चार्ट को हम एडजस्ट कर लेते हैं जिससे आपको ये समझने में आसानी होगी। अब यहाँ पे देखिए फिफ्थ ऑफ दिसंबर को क्या हुआ, लगभग 12 पीएम के आसपास सबसे पहले प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ, फिर प्राइस आपका इसी के आसपास गया, यहाँ से प्राइस नीचे लौट गया। अब जैसे प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, आपका क्या हुआ, यहाँ पे डेज हाई का फॉर्मेशन किया और डेज हाई हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है। यहाँ पे बाई साइड की तरफ ट्रेड बनता है और बाई साइड की तरफ जाना भी हमें यहाँ पे चाहिए। लेकिन जो भी लोग बाई साइड की तरफ गए होंगे यहाँ पे क्या हो गए, यहाँ पे ट्रैप में फंस गए।
और इस ट्रैप से बचना थोड़ा सा मुश्किल है, हम अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, हम अपने आप को इस ट्रैप में धकेलेंगे। ट्रैप में फंसने के बाद हम कैसे रिकवर करते हैं वो हमें सीखने की जरूरत है, क्योंकि इस तरह के ट्रैप से बचना बहुत मुश्किल है जब तक कि आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस ना हो। तो चलिए यहाँ पे हमने बाई साइड की तरफ एंट्री ले लिया। अब क्या हुआ, प्राइस आपका थोड़ा सा ऊपर गया और यहाँ पे हाई बनाया और प्राइस यहाँ से नीचे आने लग गया। यानी ये छोटा सा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन के बाद हम क्या देखेंगे, आरएसआई, या फिर हम साथ साथ आरएसआई को ही देखते रहेंगे। जब प्राइस आपका इस लेवल करीब था तो यहाँ पे आपका एक हाई बना था। अब जब प्राइस इस लेवल करीब आया, यानी यहाँ पे जब हायर हाई का फॉर्मेशन किया तो यहाँ पे आपका वापस से लोअर हाई का फॉर्मेशन किया, यानी इसका जो डाइवर्जेंस है नीचे साइड की तरफ है, मतलब यहाँ पे जो प्राइस आपका ऊपर गया है उसमें बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं है, बायर्स यहाँ पे कमजोर दिख रहे हैं, यानी कमजोरी के साथ प्राइस आपका ऊपर जा रहा है, मतलब इस अपसाइड मूव पे भरोसा नहीं करेंगे। जैसे ही पता चला हम इसी लेवल के आसपास या फिर रेड कैंडल फॉर्म होने के बाद हम मार्केट से यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे। अब यहाँ पे एक आपका बाई चांस थोड़ा सा लक भी बोल सकते हैं कि मार्केट क्लोजिंग का टाइम हो गया तो ज़्यादा कोई गिरावट हमें उस दिन देखने को नहीं मिला है, लेकिन अगर ये आपका इस टाइम पे होता या फिर मार्केट ओपनिंग के टाइम होता तो आप यहाँ पे ज़बरदस्त ट्रैप में फंस सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट डे देखिए प्राइस आपका अच्छा खासा नीचे साइड की तरफ गिरावट दिखाया है, यानी गिरावट आया लेकिन नेक्स्ट डे गिरावट आया और ये कभी आपको सेम डे भी देखने को मिल सकता है। इसलिए जब भी ऐसा सिचुएशन हो आप यहाँ पे क्या यूज करेंगे, आरएसआई का यूज करेंगे। और उसके बाद एट द सेम टाइम यहाँ पे हम क्या देखेंगे, ओआई बिल्डअप उस पार्टिकुलर टाइम पे कैसा फॉर्मेशन हो रहा है। यानी अगर हम यहाँ पे जा रहे हैं तो यहाँ पे आपका लॉन्ग बिल्डअप के अलावा अगर कुछ भी हो रहा हो तो हम यहाँ पे मार्केट से एग्जिट करेंगे। यानी अगर हम बाई साइड की तरफ जा रहे हैं तो हमें क्या चाहिए, लॉन्ग बिल्डअप, और अगर हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं तो हमें चाहिए शॉर्ट बिल्डअप। इसके अलावा कुछ भी हो तो हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, और अगर हम कर दिए तो हमें इंस्टेंट एग्जिट करने की ज़रूरत है। तो ऐसे ही अगर आपने मिस्टेक्स कर दिया है तो उस मिस्टेक से आपको रिकवर करते हुए एक्सेप्ट करना। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मिस्टेक्स तो कर देते हैं लेकिन उस मिस्टेक्स को मानने के लिए तैयार नहीं होते हैं, एज ए रिजल्ट उनको भारी नुकसान उठाना पड़ता है। आप मार्केट को एक्सेप्ट करो क्योंकि मार्केट हमेशा आपसे बिग ही रहेगा और वो आपको हमेशा सरप्राइज और शॉक देता रहेगा। आज यानी ट्वेल्व ऑफ दिसंबर की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे देखिए प्राइस हमारा गैप डाउन ओपन हुआ है। तो आज यानी ट्वेल्व ऑफ दिसंबर की बात करें, देख सकते हैं ये जो है ये आपका प्रीवियस डे का लोएस्ट पॉइंट है। अब क्या हुआ, प्राइस आपका गैप डाउन ओपन हुआ, नीचे आया, प्रीवियस डे का जो लो है वो हमारे लिए क्या काम किया, सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा है। अब जो भी लोग यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे कहीं पे भी अगर सेल साइड की तरफ जाते हैं या फिर बाई साइड की तरफ जाते हैं तो ये सिंपली आपका गलत ट्रेड है, क्योंकि हम किसी लेवल के बेसिस पे ट्रेड नहीं कर रहे हैं, ना ही हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देख रहे हैं, ना ही हम वाई बिल्डअप देख रहे हैं। अब क्या हुआ, जब प्राइस आपका प्रीवियस डे सपोर्ट देख सकते हैं, प्रीवियस डे सपोर्ट हमारा ये लाइन है, प्रीवियस डे लो ये लाइन है जो कि सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे आने के बाद आपका ये मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का ये फॉर्मेशन किया।
तो इस लेवल, इस लेवल या इस लेवल, किसी भी लेवल पे अगर आप बाई साइड की तरफ एंट्री जा रहे हैं तो यहाँ पे काफ़ी हद तक आपका ये राइट एंट्री है, सही एंट्री है। और इसके बाद अगर आप एंट्री ले रहे हैं तो ये आपका परफेक्ट एंट्री है, जिसमें हम पहले इस टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो ऐसे ही आपको किसी लेवल के बेसिस पे एंट्री लेना और यहाँ पे आपका जो मैंने आपको ओआई बिल्डअप वाला बताया था उसका भी मदद लेना, और आप चाहो तो यहाँ पे ऑप्शन चेन की भी मदद लेते हुए अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर सकते हो। तो ऐसे ही हमें रीजन के बेसिस पे एंट्री लेना है। अब यहाँ पे अगर हमें रिपीट, अब अगर मार्केट यहाँ पे आ गया, आपने पहले बाई साइड की तरफ एंट्री नहीं लिया है तो आप यहाँ पे लेट हो गए। अब यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ एंट्री कब लेना, वापस प्राइस इसके करीब आएगा तो, या नहीं तो प्रीवियस डे का जो हाईएस्ट पॉइंट है ये जो है इसको ब्रेक करने के बाद अगर ऊपर जाता तब हम यहाँ पे फर्दर बाई साइड की तरफ ट्रेड लेंगे। उससे पहले हमें बाई साइड की तरफ ट्रेड नहीं लेना इस पॉइंट पे या फिर इस पॉइंट पे, और ना ही यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना क्योंकि कोई रीजन नहीं है हमारे पास सेल करने का और ना ही बाई करने का। तो ऐसे ही आपको गलत ट्रेड से भी बचना और सही जगह एंट्री लेते हुए ट्रेड के परफेक्शन लेवल को बढ़ाना। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव हुआ होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने रियल ट्रेडिंग मार्केट में क्या एक्सपीरियंस आता है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करके इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।